Hello students, मैं प्रयागराज मिश्रा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का अपने चैनल Target Semester पर। सेमेस्टर एग्ज़ाम की प्रिपरेशन को ध्यान में रखते हुए, जैसा कि आपको पता है कि लखनऊ विश्वविद्यालय का जो एग्ज़ाम है वो बहुत ही जल्द होने वाला है फ़र्स्ट सेमेस्टर के लिए, ठीक है। तो उसी को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर जो आपका मिडिवल इंडियन हिस्ट्री है उसका हम Question paper लेकर आए हैं प्रीवियस ईयर का, ठीक है। तो क्वेश्चंस आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाले हैं ताकि आप लोग जान सकें कि कैसा Question paper आएगा, जहां पर आपको 10 क्वेश्चंस मिलेंगे ऑप्शन में, लेकिन वहां पर सिर्फ आपको 5 अटेम्प्ट करने होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, लखनऊ विश्वविद्यालय का है, BA First Semester NEP 2021 examination है। और ये जो पहला पेपर है हिस्ट्री का, ये पेप-, ये हिस्ट्री का फर्स्ट पेपर है, तो मेजर और माइनर दोनों के लिए ये कंपलसरी है, ठीक है। तो देखते हैं, मेजर माइनर दोनों को ये पेपर देखना है एमआईएच का। तो टॉपिक क्या रहेगा, जिस पे आपकी यहाँ पे बुक है, जो बुक आपने पढ़ी होगी, जिसका आपने अध्ययन किया होगा, वह Delhi Sultanate politic, uh, political aspects 26 से लेकर के 1526 तक, ठीक है। तो इसी पे क्वेश्चन होंगे, यही टॉपिक है आपका Delhi Sultanate, इसी पर होगा। तो को-, जो मैक्सिमम मार्क्स हैं वो आपके 75 हैं। टाइम आपको 3 घंटे का मिलेगा। लिखा है नोट में, यहाँ पर ध्यान देना पड़ेगा। Attempt any 5 question from the uh, from the following, each question, question carries 15 marks. तो आपको कोई 5 क्वेश्चंस करने हैं और प्रत्येक क्वेश्चन जो आप करेंगे उस, उसके जो 15 मार्क्स हैं वो वहाँ पे काउंट होंगे, ठीक है। तो <clears throat> देखते हैं, <clears throat> ये पेपर आपका बाइलिंगुअल होगा। ज-, अ, जो स्टूडेंट्स इंग्लिश के, इंग्लिश मीडियम से हैं वो इंग्लिश में देंगे पेपर, जो हिंदी मीडियम से वो हिंदी में। पहला प्रश्न है कि do you agree with the statement that that Sultan Iltutmish was the real founder of the Delhi Sultanate, comment. क्या आप इस कथन से सहमत हैं कि सुल्तान इल्तुतमिश दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक था? टिप्पणी कीजिए। इसके बाद है दूसरा question, describe the circumstances leading the downfall of Razia Sultan. उन परिस्थितियों का विवरण जी-, दीजिए जिनके कारण रजिया सुल्तान का पतन हुआ। <clears throat> तो ये जो आपका पहला क्वेश्चन है बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, इल्तुतमिश वाला, बहुत ही बेहतरीन। इस पर आप बहुत ही बेहतर तरीके से लिख सकते हैं अगर प्रैक्टिस करेंगे। अगला क्वेश्चन है कि discuss the main features of Balban's theory of kingship. Balban के राजत्व के सिद्धांत की मुख्य विशेषताओं की विवेचना कीजिए। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन ये भी है आपका। अगला है कि examine the factors leading to the, uh, accession of, uh, Jalaluddin Khilji on the throne of Delhi. उन कारणों का परीक्षण कीजिए जिनसे जलालुद्दीन खल-, अ, जलालुद्दीन खिलजी का दिल्ली की सत्ता पर अधिकार हो सका। अगला पांचवा क्वेश्चन है यहाँ पर कि analyse Alauddin Khilji's Deccan policy, Alauddin Khilji की दक्कन नीति का विश्लेषण कीजिए। अगला क्वेश्चन है explain Muhammad bin Tughlaq project of transfer of capital, Muhammad bin Tughlaq की राजधानी परिवर्तन परियोजना का वर्णन कीजिए। सातवां क्वेश्चन है कि describe the major military campaigns of Ghiyasuddin Tughlaq, Ghiyasuddin Tughlaq के मुख्य सैन्य अभियानों का विवरण दीजिए। आठवां क्वेश्चन है कि make an assessment of Sultan Firoz Shah as a ruler, एक शासक के रूप में सुल्तान फिरोज शाह का मूल्यांकन कीजिए। नौवां क्वेश्चन है कि define the kingship theory of Lodi sultans, Lodi सुल्तानों के राजत्व सिद्धांतों को परिभाषित कीजिए। और लास्ट क्वेश्चन है आप लोगों का कि trace out, trace out the factors leading the downfall of Delhi Sultanate, Delhi Sultanate के पतन के कारणों की को रेखांकित कीजिए। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। अब आप लोगों को चुनना है यहाँ पर कि कौन से पांच क्वेश्चंस करने हैं एग्जाम में, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों का जो एग्जाम होगा अच्छा होगा और ये क्वेश्चंस आप लोग देख सकते हैं कि कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। तो बी ए First Semester का यहाँ पर Lucknow University का जो पेपर था एम आई एच का, वो मैंने आपको दिखाया। इसी तरह और भी जो पेपर्स हैं उनका भी मैं यहाँ पर लेकर आऊँगा, जिससे कि आपको पता चलेगा कि कैसा आपका पेपर एग्जाम में आएगा, ठीक है। हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।